नमस्कार दोस्तों, Lakhimpur के भयानक इंसिडेंट पर कुछ बड़े अपडेट्स आए हैं। सुप्रीम कोर्ट के बयान के बाद अब फाइनली पुलिस ने मेन अक्यूज्ड को अरेस्ट कर लिया है। अब जाकर चीजें थोड़ी क्लियर हो रही हैं कि उस दिन एक्चुअली में हुआ क्या था किसानों के साथ। इस वीडियो में आइए एक नजर डालते हैं।
Lakhimpur खीरी में बीते रविवार को किसानों को गाड़ी से कुचले जाने का साफ वीडियो अब सामने आया।
चार दिन बीत चुके हैं, लेकिन किसानों को कुचलने वाले दरिंदे अब भी कानून की गिरफ्त से बाहर हैं।
सुप्रीम कोर्ट ने Lakhimpur खीरी घटना को दुर्भाग्यपूर्ण बताया।
जैसा मैंने पिछले वीडियो में बताया था, ये सब उस दिन हुआ था जब यूनियन मिनिस्टर Ajay Mishra अपने गांव में गए थे एक रेसलिंग टूर्नामेंट के लिए, और इस रेसलिंग टूर्नामेंट में चीफ गेस्ट थे Uttar Pradesh के deputy chief minister Keshav Prasad Maurya. Farmers इस ओकेजन का इस्तेमाल करके प्रोटेस्ट करने आए थे इनके अगेंस्ट, और तब यह खबर आई कि यह हादसा हुआ है जहां पर किसानों के ऊपर यह गाड़ी चढ़ा दी गई। पिछले वीडियो में मैंने कहा था कुछ दो तीन वर्जन है कहानी के, डिपेंडिंग अपॉन आप किस पर यकीन करते हैं। किसानों का कहना था कि Ajay Mishra के बेटे Ashish Mishra गाड़ी में मौजूद थे और जानबूझकर ये गाड़ी चढ़ाई गई थी किसानों के ऊपर। दूसरी तरफ Ajay Mishra क्लेम करते हैं कि पहले किसानों ने स्टोन पेल्टिंग करी थी गाड़ी के ऊपर, उसके बाद जाके गाड़ी ने कंट्रोल लूज कर दिया और गाड़ी जाकर किसानों से टकरा गई। लेकिन सिर्फ एक ही दिन बाद यह वीडियो वायरल होता है सोशल मीडिया पर, जिसमें दिखता है क्लियरली किसान बड़ी शांति से चलकर जा रहे हैं अपने हाथ में झंडे लिए, और पीछे से अचानक से गाड़ी आकर उनसे टकरा जाती है। ये वीडियो मैं आपको ज्यादा दिखाऊंगा नहीं अपने वीडियो पर, क्योंकि मैं खून खराबे वाले वीडियोस अवॉइड करता हूं जनता को दिखाना, क्योंकि बच्चे भी इस वीडियो को देख रहे होते हैं। लेकिन इस वीडियो में दिखता है कि एक गाड़ी अचानक से आकर पीछे से टक्कर मारती है इन शांति से चल रहे किसानों को, जिसको देखकर आप कह सकते हो कि शायद Ajay Mishra झूठ बोल रहे थे। अब इस वीडियो में कुछ लोग पॉइंट आउट करते हैं कि गाड़ी की विंडशील्ड एक्चुअली में टूटी हुई सी दिख रही है। अब ये एक्चुअली में बताना काफी मुश्किल है कि ये विंडशील्ड टूटी हुई है या फिर ये गाड़ी के अंदर जो एयरबैग है वो खुल गया है टक्कर की वजह से, या फिर ये लाइट की रिफ्लेक्शन इस तरह से पड़ रही है कि विंडशील्ड ऐसे दिख रही है। वीडियो के थोड़े पीछे के फ्रेम देखोगे तो लाइट रिफ्लेक्शन मेरी राय में सबसे प्रोबेबल चीज लगती है यहां पर। लेकिन ये बड़ा डाउटफुल लगता है कहना कि इस गाड़ी पर स्टोन पेल्टिंग हुई थी, क्योंकि वीडियो में आप क्लियरली देख सकते हो जो किसान शांति से चलकर जा रहे हैं उनमें जोश भी नहीं है। अब ऐसा तो हो नहीं सकता कि इनके 10 मीटर पीछे जो किसान थे वो इतने जोश में थे कि वो पत्थर फेंक रहे थे और ये किसान लोग इतने शांति से चले जा रहे थे। और इसके अलावा अगर मान भी लिया जाए गाड़ी की विंडशील्ड पत्थर से टूटी हुई थी, तो इसमें भी कोई सेंस नहीं बनता कि गाड़ी ने एकदम से कंट्रोल लूज कर दिया, क्योंकि क्लियरली दिखता है सीधे पाथ पर टॉप स्पीड पर मानो गाड़ी भगाई जा रही हो। अगर सामने कोई भीड़ चलकर जा रही है तो ऑब्वियसली आपका इंस्टिंक्ट होगा ब्रेक लगाना, ना कि उनके ऊपर से गाड़ी चढ़ा देना। इतना ही नहीं, एक और वीडियो निकल कर आया जिसमें दिखता है कि एक इंसान एसयूवी से नीचे उतरने लग रहा है और भागने लग रहा है। सोशल मीडिया पर लोगों ने आइडेंटिफाई करके बताया कि एक्चुअली में सुमित जायसवाल हैं, जो कि एक लोकल bjp लीडर हैं, जिनकी एक फोटो भी दिखी थी Ashish Mishra के साथ। फार्मर लीडर परमजीत सिंह ने आउटलुक मैगजीन को बताया कि एक्चुअली में किसानों को जब पता चला Ajay Mishra और केशव प्रसाद मौर्य हेलीकॉप्टर से आने वाले हैं, तो उन्होंने प्लान किया कि वो हेलीपैड पर पहुंच जाएंगे प्रोटेस्ट करने के लिए। लेकिन किसान इतने ज्यादा हो गए हेलीपैड पर कि हेलीपैड पर हेलीकॉप्टर को उतारना पॉसिबल नहीं रहा। तो फार्मर लीडर्स ने सस्पेक्ट किया कि अब वो रोड से आएंगे और अगर वो हेलीपैड के पास वाली मौजूद रोड से आएंगे तो बहुत सारे farmers वहां पर मौजूद होंगे जो प्रोटेस्ट कर रहे होंगे। तो उन्होंने पुलिस एडमिनिस्ट्रेशन से रिक्वेस्ट किया कि वो एक ऑल्टरनेट रूट प्रोवाइड कर दें जो पांच किलोमीटर दूर था ओरिजिनल साइट से। तो केपी मौर्य और Ajay Mishra उस नए रूट से पहुंचे गांव तक और अपना इवेंट खत्म होने के बाद सेम ही रूट से वापस लौट रहे थे। तब एलिजिडली इनके अकॉर्डिंग Ajay Mishra के बेटे आशीष बड़े नाराज हो गए जानकर कि रूट को डाइवर्ट कर दिया गया किसानों की वजह से। तो वो अपनी गाड़ी में आए दो बाउंसर्स के साथ, दो और गाड़ियों के साथ, किसानों को एक लेसन सिखाने के लिए। इनके अकॉर्डिंग गाड़ी ने जब टक्कर मारी उसके बाद Ashish Mishra गाड़ी से निकले, कुछ बुलेट्स हवा में मारी उन्होंने और उसके बाद वो खेत की तरफ भाग गए। वहां पर लोकल पुलिस प्रेजेंट थी जिन्होंने कवर किया उन्हें और उनकी मदद से वो वहां से भाग निकले। न्यूज लॉन्ड्री ने जब अपनी ग्राउंड रिपोर्ट करी इस चीज के रिगार्डिंग, उन्होंने कुछ लोगों से बात करी जो उस वक्त वहां मौजूद थे, उन्होंने भी एक सिमिलर सी ही कहानी बताई कि एग्जैक्टली क्या हुआ था। एक लोकल फार्मर जोग मित्तल सिंह ने बताया कि सब काफी रिलैक्स थे उस वक्त, एक लंगर प्रिपेयर किया गया था, सारे किसान वहां पर आकर खाना खा रहे थे और जिन्होंने खाना खा लिया था वो उठकर वापस जाने लग रहे थे। उसी वक्त ही जब वो आराम से वापस जा रहे थे, पीछे से एक फॉर्च्यूनर गाड़ी आती है, एक थार और एक स्कॉर्पियो फुल स्पीड पर आकर उन्हें टक्कर मारती है। इसके बाद सब लोग चिल्लाते हैं कि कुछ लोग मारे गए हैं यहां पर। दो गाड़ियां अपना कंट्रोल लूज कर लेती हैं और पलट जाती हैं। इसके बाद ही शूटिंग होती है उनके अकॉर्डिंग। एक किसान को गोली मारी जाती है अलेजिडली। एक लोकल औरत बताती है कि जब लोग भाग रहे थे उन्होंने सुना था कुछ लोग चिल्ला रहे थे मोनू भैया मोनू भैया, monu Mishra को रेफर करते हुए, जो कि एक्चुअली में Ashish Mishra है। परमजीत सिंह इस चीज को भी एक्नॉलेज करते हैं कि जब गाड़ियां चढ़ाई गई farmers के ऊपर, उसके बाद किसान इतने गुस्से में आ गए कि जो लोग गाड़ी के अंदर मौजूद थे उन पर हमला किया गया किसानों के द्वारा। इन्होंने कहा इन्होंने अपनी आंखों से खून बहता हुआ देखा था और ये कहते हैं कि कैसे एक्सपेक्ट किया जा सकता है किसानों से कि वो आराम से शांति बनाए रखते जब उन पर इस तरह से हमला किया गया था। तो इस पूरे इंसिडेंट में रिपोर्ट ये किया गया था कि चार किसान मारे गए हैं, दो bjp वर्कर्स की हत्या हुई है, एक ड्राइवर और एक लोकल जर्नलिस्ट रमन कश्यप भी मारे गए हैं। अब यहां पर कहानी में एक ट्विस्ट आता है दोस्तों। जर्नलिस्ट रणविजय सिंह को इंटरव्यू देते वक्त रमन कश्यप के भाई कहते हैं कि कुछ मीडिया वाले जबरदस्ती उनके मुंह में शब्द डाल रहे थे।
ऐसा भी है, कल से बहुत मीडिया वाले आए हैं, ठीक है, तो कुछ मीडिया वाले उसमें ऐसा है कि वो अपने वर्ड हमारे मुंह से बुलवाने के लिए, जैसे किसानों ने डंडों से मारा है, ये है वो है, तो हमने कहा नहीं ऐसा कुछ नहीं है। इसमें भी राजनीति कर रहे हैं, मीडिया भी राजनीति कर रही है।
वो जबरदस्ती ये दिखाना चाह रहे थे कि जिन जर्नलिस्ट की यहां पर हत्या हुई है उन्हें एक्चुअली में किसानों ने मारा है डंडों से, लेकिन फैमिली का कहना था कि एक्चुअली में ऐसा नहीं है। उन्होंने कहा कि आज तक से एक रिपोर्टर आकर ये जबरदस्ती प्रूफ करना चाह रहा है कि रमन को लाठियों से मारा गया है, लेकिन रमन के भाई पॉइंट आउट करते हैं कि पोस्टमार्टम रिपोर्ट तो अभी रिलीज भी नहीं हुई थी।
ये अभी एक आए चैनल वाले तो वो बोल रहे हैं कि पोस्टमार्टम रिपोर्ट में आया है कि लाठी डंडों से मारा गया है, जबकि भाई साहब अभी रिपोर्ट आई ही नहीं है, वो आज तक से थे।
रमन के फादर न्यूज लॉन्ड्री से बात करते वक्त कहते हैं कि इनके बेटे की हत्या एक्चुअली में गाड़ी चढ़ने से हुई थी, और वो कहते हैं कि रमन की बॉडी पे जो मार्क्स हैं वो इस चीज का प्रूफ है।
मारपीट के ऊपर शरीर के ऊपर कोई निशान नहीं है। गाड़ी से ही मतलब जो है इनके टक्कर लगी है और उसके बाद घसीटे हैं रोड पे, तो रोड में मतलब या जैसे रोड की रगड़न और या लाठी के निशान का तो हर आदमी पहचान जाएगा, तो कोई लाठी डंडे के निशान कोई नहीं है।
इस पूरे इंसिडेंट के बाद सबसे पहला अरेस्ट किसी मर्डर अक्यूज्ड का नहीं हुआ, बल्कि ऑपोजिशन पॉलिटिशियंस का हुआ। कई ऑपोजिशन पॉलिटिशियंस Lakhimpur जाना चाहते थे फैमिली से मिलने किसानों की, जैसे कि समाजवादी पार्टी के पॉलिटिशियन अखिलेश यादव, लेकिन उन्हें हाउस अरेस्ट में रख दिया गया लखनऊ में, जिससे पहले कि वो Lakhimpur जा पाते। इसके बाद कांग्रेस की पॉलिटिशियन प्रियंका गांधी और दीपिंदर हुड्डा को भी डिटेन कर लिया गया यूपी पुलिस के द्वारा। प्रियंका गांधी ने पूछा क्या लीगल बेसिस है उनको अरेस्ट करवाने के पीछे, क्योंकि वो सिर्फ चार लोग थे, वो तो सेक्शन 144 को भी वायलेट नहीं कर रहे थे।
इसमें बिठाओगे मुझे तो मेरा अपहरण करोगे। ये है लीगल स्टेटस तुम्हारा। जाके अपने अफसरों से और अपने मंत्रियों से जाके वारंट लाओ, ऑर्डर लाओ।
लेकिन इसके बाद भी इन्हें गेस्ट हाउस में रखा गया। करीब 24 घंटे के बाद इन्हें ऑफिशियली अरेस्ट कर लिया गया under section 151, arrest to prevent commission of cognizable offences. लेकिन अभी तक Ashish Mishra को अरेस्ट नहीं किया था, इवन दो काफी आई विटनेस अकाउंट्स उन्हें ब्लेम कर रहे थे। एक वीडियो भी मौजूद था, उनकी गाड़ी भी वहां पर मौजूद थी, लेकिन फिर भी वो फ्री घूम रहे थे इंटरव्यूज देते हुए। सेवेंथ October को फाइनली Uttar Pradesh की पुलिस जाकर कुछ एक्शन लेती है Ashish Mishra के अगेंस्ट। क्या एक्शन? ये जाकर यूनियन मिनिस्टर Ajay Mishra के घर के बाहर एक नोटिस चिपका देते हैं। इस नोटिस पे लिखते हैं कि इनके बेटे Ashish Mishra पुलिस के सामने हाजिर हो 8 अक्टूबर को in connection with this case. लेकिन 8 अक्टूबर को Ashish Mishra पुलिस के पास नहीं आते। इसी दौरान दो यूपी बेस्ड एडवोकेट शिव कुमार त्रिपाठी और सीएस पांडा एक लेटर लिखते हैं सुप्रीम कोर्ट को, जिसके बाद सुप्रीम कोर्ट इस इंसिडेंट के रिगार्डिंग एक पीआईएल रजिस्टर कर देता है। सुप्रीम कोर्ट Uttar Pradesh सरकार से मांग करता है कि इस केस के रिगार्डिंग एक स्टेटस रिपोर्ट फाइल करी जाए और बताया जाए कौन है अक्यूज्ड, किन के खिलाफ एफआईआर रजिस्टर करी गई है और किन्हें अरेस्ट किया गया है अभी तक। इस केस की सुनवाई होती है सुप्रीम कोर्ट में 8 अक्टूबर को। इस केस की सुनवाई में सुप्रीम कोर्ट के बेंच पर होते हैं chief justice, justice Hima Kohli और जस्टिस सूर्यकांत, और तीन बड़े बयान दिए जाते हैं सुप्रीम कोर्ट के द्वारा। पहला बयान, सुप्रीम कोर्ट का कहना है कि यूपी सरकार ने जो एक्शन लिया है इस केस में वो सेटिस्फैक्टरी नहीं है। जब इतना बड़ा एलिगेशन है कि यहां पर मर्डर हुआ है, एक गन शॉट इंजरी हुई है, कि किस तरह से अक्यूज्ड को ट्रीट किया जा रहा है। ऐसे नोटिस भेजा जा रहा है कि प्लीज हमारे पास आ जाओ, प्लीज हमारे पास आ जाओ ताकि हम आपसे सवाल कर सके। क्या इसी तरह से अक्यूज लोगों को ट्रीट किया जाता है, मर्डर अक्यूज को? दूसरी चीज सुप्रीम कोर्ट कहता है इन मीडिया वालों के अगेंस्ट। टाइम्स नाउ ने एक झूठा ट्वीट निकाला था कि कैसे chief justice of India Lakhimpur victims के रिलेटिव से मिल रहे थे। चीफ जस्टिस कहते हैं कि कुछ तो सेंस रखो। जस्टिस सूर्यकांत कहते हैं कि फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन का मतलब यह नहीं है कि यहां पर कुछ भी लिखने लग जाओगे। तीसरा बड़ा बयान सुप्रीम कोर्ट का होता है सीबीआई प्रोब को लेकर। काफी लोग सजेस्ट करते हैं कि जब भी कोई इतना बड़ा इंसिडेंट हुआ है कि भाई सीबीआई की इन्वेस्टिगेशन करानी है। सीजेआई कहते हैं कि सीबीआई इन चीजों का सोल्यूशन नहीं है because of the persons involved. CBI is not the solution for reasons known to you. ये कहीं ना कहीं इशारा किया जा रहा है कि सीबीआई एक इंडिपेंडेंट एजेंसी नहीं है, सरकार के द्वारा कंट्रोल करी जा रही है इनडायरेक्टली। तो वो एजेंसी कैसे यहां पर एक फेयर इन्वेस्टिगेशन करेगी? स्पेशली इसे आप कंसिडर करो कि Ashish Mishra के फादर Ajay Mishra एक यूनियन मिनिस्टर है, minister of state for home ministry. और बहुत सी एजेंसीज हमारे देश में जैसे कि narcotics control bureau, NCB, national investigation agency NIA, intelligence bureau IB और इनफैक्ट दिल्ली पुलिस भी होम मिनिस्ट्री के अंडर आती है। सुप्रीम कोर्ट ने तो सीबीआई को एक बारी केज्ड पैरेट भी कहा था। और दो महीने पहले ही मद्रास हाई कोर्ट ने कुछ डायरेक्शंस इशू करी थी सेंट्रल गवर्नमेंट को कि सीबीआई की एजेंसी को और ज्यादा इंडिपेंडेंट बनाया जाए। कहा था कि इस केज्ड पैरेट को आजाद करो। फाइनली जाकर 9th October की सुबह Ashish Mishra पुलिस के क्राइम ब्रांच ऑफिस में एसआईटी यानी स्पेशल इन्वेस्टिगेशन टीम के सामने अपीयर हुआ और घंटों की interrogation के बाद फाइनली उसे गिरफ्तार कर लिया गया। अभी के लिए वो ज्यूडिशियल कस्टडी में है और पुलिस ने एप्लीकेशन सबमिट करी है रिमांड की, यानी ये मांग करते हुए कि उसे पुलिस कस्टडी में लाया जाए और इसकी सुनवाई कोर्ट में होगी 11 अक्टूबर की सुबह को। तो यह है अभी तक का स्टेटस दोस्तों। एक सवाल शायद आप पूछोगे तो क्या फाइनली प्रूव हो जाता है कि Ajay Mishra के बेटे Ashish Mishra इस केस में गिल्टी है? ये तो दोस्तों तभी पता चलेगा जब ट्रायल होगा। ट्रायल के बाद ही प्रूव किया जा सकता है कि वो गिल्टी होंगे या नहीं होंगे। अभी के लिए वो सिर्फ मेन अक्यूज्ड है। लेकिन मॉरली अगर हम बात करें तो Ajay Mishra को क्या रिजाइन नहीं कर देना चाहिए अपनी पोस्ट से इस इंसिडेंट को लेकर? इनकी रेजिग्नेशन की डिमांड कई लोगों ने उठाई है, विक्टिम्स के पेरेंट्स ने और ऑपोजिशन पॉलिटिशियंस ने। यहां पर गांधी जी का एक कोट याद आता है मुझे, there is a higher court than courts of justice and that is the court of conscience. ये रिजाइन करें ना करें, लेकिन bjp ने अपने bjp लीडर वरुण गांधी को जरूर रिजाइन करा दिया है, अपनी नेशनल एग्जीक्यूटिव कमेटी से ड्रॉप कर दिया है। और इसके पीछे एक बड़ा सिंपल सा रीजन बताया जाता है, क्योंकि फोर्थ, फिफ्थ और सेवेंथ अक्टूबर को वरुण गांधी ने कुछ सिंपथी दिखाई थी शहीद किसानों के लिए। उन्होंने पोस्ट किया था अपने सोशल मीडिया पर यह कहते हुए कि कुछ तो अकाउंटेबिलिटी होनी चाहिए, यहां पर इस तरह से हत्या करी जा रही है। लेकिन शायद भारतीय जनता पार्टी को इतना इमोशन पसंद नहीं आया। शायद bjp हर किसी लीडर से अपनी पार्टी में यही एक्सपेक्ट करती है कि जैसे प्रधानमंत्री मोदी ने अपनी चुप्पी बनाए रखी है इस लखीमपुर के इंसिडेंट को लेकर, बाकी सारे bjp लीडर्स भी चुप रहें। लेकिन मुझे ये बात काफी शॉकिंग लगती है क्योंकि इस पूरे इंसिडेंट में दो bjp वर्कर्स की भी हत्या हुई है। क्या अपने पार्टी के वर्कर्स की भी चिंता नहीं है? और अगर कोई ऑपोजिशन का पॉलिटिशियन मिलने की कोशिश करता है इन विक्टिम्स की फैमिली से, सिंपैथी दिखाने की कोशिश करता है, तो उससे भी प्रॉब्लम होती है, उन्हें भी नहीं जाने दिया जाता, उन्हें अरेस्ट कर लिया जाता है। क्यों भाई, पॉलिटिक्स सिर्फ धर्म और कास्ट के नाम पर लड़ने को ही कहते हैं क्या? सिर्फ नफरत फैलाने को ही पॉलिटिक्स कहते हैं या एमएलए खरीदने बेचने को ही पॉलिटिक्स कहते हैं? अगर यहां पर एक आम आदमी से जाकर मिलने की कोशिश करी जा रही है कुछ पॉलिटिशियंस के द्वारा, स्पेशली विक्टिम से मिलने की कोशिश करी जा रही है, तो इसमें गलत क्या है? हालांकि इन्हें बाद में परमिशन जरूर मिल गई थी। एंड में मैं बस यही उम्मीद करता हूं कि इन्वेस्टिगेशंस इस केस में एक फेयर तरीके से होंगी और लोगों को जस्टिस मिल पाएगा। उम्मीद करता हूं वीडियो आपको पसंद आया होगा। मिलते हैं अगले वीडियो में। बहुत बहुत धन्यवाद।